हेलो फ्रेंड्स, आज मैं झटपट बनने वाली रेसिपी लेके आई हूँ। इसे आप सूजी और मैदा को घोलकर फटाफट 5 मिनट में बना सकते हैं और ये बहुत ही टेस्टी लगती है। तो फिर देर किस बात की, चलिए बनाते हैं। इस रेसिपी को बनाने के लिए हमें लेना है 2 कप मैदा। मैदा के जगह आप आटा भी ले सकते हैं। अब इसमें हमें डालना है 1 कप सूजी। 2 कप मैदा में 1 कप सूजी लगेगा। साथ में ही डालेंगे 1 कप चीनी। यदि आप मीठा थोड़ा ज़्यादा खाते हैं तो आप थोड़ा सा और चीनी डाल सकते हैं, चम्मच से 1 चम्मच। अब इन सभी चीज़ों को इस तरह से मिक्स कर देंगे। पहले हम सूखा ही मिक्स कर लेंगे, उसके बाद इसे घोलेंगे। अभी अच्छी तरह से मिक्स हो गया। अब लेना है 2 कप दूध। तो दूध कैसा लेना है? दूध रूम टेम्परेचर का नहीं लेना है, ठंडा नहीं लेना है। लेना है इतना गर्म कि जैसे ही आप एक उंगली डालेंगे तो गर्म आपको एहसास हो, उतना गर्म लेना है। अब इन सभी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। बस ऐसा ही घुमाते हुए मिक्स करें, क्योंकि मैदा और सूजी रहने के कारण नीचे बैठ जाता है और चिपक जाता है। तो बस लम्स तोड़ते हुए अच्छी तरह से मिक्स करना है। और मिक्स करते हुए 5 मिनट तक एकदम अच्छी तरह से मिक्स करेंगे कि ये बैटर फ्लफी जैसा हो जाए। अब देखिए अच्छी तरह से मिक्स हो गया है। इसकी कंसिस्टेंसी आप देख सकते हैं, ना बहुत ज़्यादा गाढ़ी ना बहुत पतली है। अब इसे हम ढक के थोड़ी देर के लिए छोड़ देंगे, 10 से 15 मिनट के लिए। अब 10 से 15 मिनट हो गया। 10 से 15 मिनट में ये पूरी अच्छी तरह से गाढ़ा हो गया है और लेकिन इसमें हमें दूध नहीं डालना है, बस ऐसा ही कंसिस्टेंसी हमें चाहिए। अब इसमें हम डाल देंगे फ्लेवर के लिए 1 चम्मच इलायची पाउडर। यदि आपको पसंद है तो डालें और नहीं पसंद है तो आप स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन अच्छा टेस्ट आता है इलायची पाउडर से। अब ये पूरी अच्छी तरह से मिक्स हो गया है। अब ये घोल बन के रेडी हो गया। अब इसे हमें फ्राई करने के लिए एक कढ़ाई में घी को गर्म करना है। आप चाहें तो तेल भी ले सकते हैं, लेकिन घी से ज़्यादा स्वाद आता है। अब ये तेल अच्छी तरह से गर्म हो गया है। अब इस गर्म घी में 1 चम्मच घोल को डालेंगे। छोटे चम्मच से ही छोटे छोटे पीसेस में बनाना है, बहुत ज़्यादा बड़े साइज़ का नहीं बनाना है। दूसरा भी हम इसी तरह सेम तरीके से डाल देंगे। अब इसके ऊपर हल्का सा घी डालेंगे। घी डालने से बहुत ही अच्छी तरह से ये फूलता है। बस इसी तरह से डालना है। अब आप देख सकते हैं ये फूलते जा रहा है। अब एक एक बार करके इसे पलट लेंगे। ध्यान रखिए जब इसे आप तलेंगे तो गैस का फ्लेम हाई रखेंगे, हाई फ्लेम में ही इसे तलना है। यदि आप इसे थोड़ा सा क्रिस्पी रखना चाहते हैं तो थोड़ा देर और आप फ्राई कर सकते हैं। आप देख सकते हैं हल्का हल्का गोल्डन कलर का हो गया है, पूरी अच्छी तरह से फ्राई हो गया है। अब इसे हम निकाल लेंगे। बाकी का भी हम सेम तरीके से इसी तरह से पुए को तल लेंगे। बाकी का भी हम सेम तरीके से इसी तरह से मैदे और सूजी का पुआ को तल लेंगे।
आप किसी भी छोटे मोटे फंक्शन, त्यौहार में आप आसानी से बना सकते हैं। ये बहुत ही अच्छी ट्रेडिशनल रेसिपी हर घर में बनती है, बच्चे और बुजुर्ग को ही काफ़ी ज़्यादा पसंद भी आती है। अब ये सारे सूजी के पुए बन के रेडी हो गए हैं। आप देख सकते हैं कितना अच्छा कलर दिख रहा है, काफ़ी ज़्यादा टेस्टी भी लगता है और बनाना भी काफ़ी इजी है। काफ़ी कम टाइम में ढेर सारा बन के रेडी हो जाता है। अब मैं आपको एक पीस तोड़ के दिखाती हूँ। अब आप देख सकते हैं अंदर कितना ज़्यादा सॉफ्ट है और ऊपर से क्रिस्पी। फ्रेंड्स, किन किन के घरों में ये पुआ बनता है मुझे कमेंट करके बताएं। आज की यदि ये रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।